जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम जानेंगे gross Salary के विषय में। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर ये gross Salary का कॉन्सेप्ट क्या है और कैसे इस gross Salary को निकाला जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो gross Salary होती है इसको हम हिंदी में सकल वेतन के नाम से जानते हैं। ये जो ग्रॉस वर्ड है इसमें इसका मतलब होता है एक ऐसा अमाउंट जहां पर किसी भी तरह के खर्चे को ना काटा गया हो, ना कोई टैक्स लगाया गया हो। इसके अलावा जो salary शब्द है इसका मतलब तो आप अच्छी तरह समझते हैं, कहीं पर भी आप जॉब करते हैं तो जो पैसा आपको कंपनी देती है उस जॉब करने के बदले में उसको हम salary कहते हैं। लेकिन जब इस कंप्लीट वर्ड को हम समझते हैं जिसका नाम है gross Salary, तो इसको आप ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए कोई व्यक्ति है, किसी कंपनी में उसकी जॉब लगी है, तो उस कंपनी उसको salary के साथ साथ कुछ अलग से खर्चे भी देती है जिनको हम अलाउंस कहते हैं, हिंदी में भत्ता कहते हैं। ये जो खर्चे होते हैं ये उस कंपनी के जब जॉब लगती है तो उसमें एक ऑफर लेटर दिया जाता है और उस ऑफर लेटर पर सब लिखा होता है कि उस व्यक्ति को उसकी salary के साथ साथ कौन कौन से अलाउंस यानी खर्चे मिलने वाले हैं। जैसे कि मेडिकल अलाउंस, यानी कि अगर वो बीमार पड़ता है या कुछ भी उसको प्रॉब्लम होती है मेडिकल रिलेटेड तो कंपनी उसको पैसा देगी। दूसरा होता है हाउस रेंट अलाउंस। कुछ कंपनियां होती हैं जो कि अपने एम्प्लॉयज़ को रहने की यानी कि उनके घर की व्यवस्था करके देती हैं। इसके अलावा होता है ट्रांसपोर्ट अलाउंस, जिसमें कंपनी तक आना जाना या फिर गाड़ी का खर्चा या पेट्रोल का खर्चा अगर अपनी गाड़ी है तो इस तरीके से यहाँ पर अलग-अलग तरीके के अलाउंस होते हैं, जिनमें आपके जो मेन है वो medical, transport, leave allowance, over time allowance, इस तरीके के कम से कम 6-7 अलाउंस होते हैं जो कि बेसिकली ज़्यादातर एम्प्लॉयज़ को मिलते हैं। तो ये जितने अलाउंस हैं इनको आप बेनिफिट्स भी कह सकते हैं। ये जितने बेनिफिट्स हैं इनका जो पैसा है सब टोटल वो मिलाकर और एक बेसिक पे salary होती है जो कंपनी आपको देती है, इन दोनों को जोड़कर जो अमाउंट निकल के आता है उसको हम कहते हैं gross Salary. थ्रू मान लीजिए आपकी जो बेसिक पे salary है वो है तीस हजार रुपये और आपके जितने अलाउंस हैं उनको मिलाकर जो पैसा बनता है वो है बीस हजार रुपये। तो अब आपकी जो टोटल salary होगी gross Salary वो होगी पचास हजार रुपये। ध्यान देने वाली बात यह है कि इस gross Salary में किसी भी तरीके का कोई टैक्स नहीं काटा जाता, टैक्स डिडक्शन नहीं होता है। ये सब gross Salary निकालने के बाद वहां से टैक्स काटा जाता है। तो इस तरीके से gross Salary को निकाला जाता है। बेसिकली आप समझ लीजिए आपके जो डिडक्शंस हैं, जो आपके अलाउंस हैं उनके डिडक्शंस प्लस आपके कह सकते हैं यहाँ पर जो बेसिक पे है उसको आप जोड़ते हैं तो gross Salary आपकी निकल कर आ जाती है। तो कुछ इस तरीके से ये gross Salary का कॉन्सेप्ट है। मैं उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ऐसी जानकारी भरे वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।